हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का welcome है नथिंग Impossible के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में हम लोग UGC NET first paper में 9 अक्टूबर 2020 को शिफ्ट वन में जो पेपर हुआ था उसके 20 क्वेश्चन को जो है कवर करने वाले हैं। और ये हमारा पार्ट वन है, क्योंकि इस पेपर में जो है आपके 50 क्वेश्चन टोटल पूछे जाते हैं पेपर वन में। तो आज के इस वीडियो में 20 क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं, बाकी के बचे जो 30 क्वेश्चन है उसको पार्ट टू में हम कवर करेंगे। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से हमले रिक्वेस्ट है कि जितने भी क्वेश्चन मैं कराऊंगा आप सभी को, उसको आपको क्या करना है कि प्रैक्टिस सेट की तरह अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन को मैं पढ़ूंगा, उसके बाद से ऑप्शन भी बताता हूं, और आपको क्या करना है कि वीडियो को तुरंत पॉज, पॉज करना है। क्वेश्चन को पढ़ा, ऑप्शन को मैंने बताया, तो वीडियो को तुरंत पॉज करना है, क्वेश्चन को अच्छे से समझना है, उसकी प्रकृति को जानना है, फिर अपना सही आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। फिर आप वीडियो को प्ले करेंगे तो क्वेश्चन का डिटेल्स भी मैं कराऊंगा, वो आपको कंटिन्यू जो है आप देखते रहेंगे उसको और क्वेश्चन को भी समझ जाएंगे। तो जो क्वेश्चन आपको नहीं भी आएगा, जिस क्वेश्चन का आंसर भी आपको नहीं पता होगा, तो सभी का मैं आंसर भी बताता हुआ चलूँगा और क्वेश्चन के डिटेल्स को भी डिस्क्राइब करता हुआ चलूँगा। तो इस तरीके से दो तरीके से आपको फ़ायदा हो जाएगा कि क्वेश्चन के डिटेल्स के साथ सॉल्व भी आपको मिल जाएगा और सभी क्वेश्चन को आप प्रैक्टिस सेट की तरह अटेंड भी कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हैं कि सबसे पहले क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है यहाँ पे डाटा इंटरप्रिटेशन से, और आप सभी को पता है कि डीआई वाले यूनिट में जो डाटा से संबंधित कुछ तथ्य आपको दिए जाते हैं और उसे आपको क्या करना होता है, एनालिसिस करना होता है, अध्ययन करना होता है और उसी डेटा से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं और आपको सही आंसर बताना होता है। तो देखिए यहाँ पर एक डेटा दिया गया है, उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो ऊपर आप देखेंगे कि निर्देश दिया गया कि पांच विभिन्न क्षेत्रों का नाम था, यानी पांच विभिन्न क्षेत्र हैं जिसका नाम जे, के, एल, एम और एन दिया गया है। तो एन से वर्ष 2014 और 19 के दौरान किसी परीक्षा में बैठने वाले, देखिए बैठने वाले लोगों को ए से इंडिकेट किया गया है, बैठने वाले तथा योग्य पाए गए विद्यार्थी, यहाँ पे अभ्यर्थी जो दिया गया है क्यू से इसको इंडिकेट किया गया है। अभ्यर्थियों की संख्या संबंधी आंकड़े निम्न तालिका में उपलब्ध हैं। तालिका के अनुसार प्रश्न एक से पाँच तक का हमें क्या करना है, उत्तर देना है। तो आप देख सकते हैं कि ऊपर यहाँ कॉल एक यहाँ पे रो बना हुआ है, तो इसमें विभिन्न क्षेत्रों के अभ्यर्थियों की वर्षवार संख्या दी गई है और ये क्षेत्र दिए गए हैं जो विभिन्न क्षेत्र मैंने यहाँ पर बताया, और ये नाम दिए गए हैं जे, के, एल, एम और एन, और नीचे आप देखेंगे तो ये वर्ष दिया गया है जो कि वर्षों के बारे में यहाँ पर ऊपर बात हो रही थी। तो क्वेश्चन को हमें पढ़ना है। सबसे पहले देखिए क्वेश्चन में बताया गया कि दी गई अवधि एम क्षेत्र से परीक्षा में बैठने वाले तथा योग्य पाए गए अभ्यर्थियों की संख्या के बीच का अंतर वर्ष में दूसरा सबसे न्यूनतम था। यानी कि यहाँ पर आपसे अंतर पूछा जा रहा है किसमें, यम क्षेत्र में। और ए का मतलब आपको क्या पता है, ए का मतलब है परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थी, और क्यू का क्या मतलब है, योग्य पाए गए अभ्यर्थी। तो अब इनके बीच का अंतर हमें बताना है। अंतर में भी क्या बताना है कि सबसे पहले जो अंतर आएगा, कम अंतर, उसको बताना है। तो दूसरे नंबर का जो हमें सबसे कम अंतर आएगा उसे बताना है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा कि यहाँ पर हमें ए यानी जो आपका दिया गया परीक्षा में बैठने वाले जो अभ्यर्थी हैं और क्यू जो कि योग्य पाए गए अभ्यर्थी हैं, इसमें से इसको क्या करना है, घटा देना है। सभी को घटाना है 2014 से लेकर 2019 तक। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे 2014, 2014 में जो है इसको घटाएंगे। 2014 का जो यहाँ पे डेटा है तो पहले दिया गया 420 यहाँ पे दिया गया, फिर माइनस आपको क्या करना है 240। तो इसे जब घटाएंगे आप तो आपका 180 यहाँ पर आएगा। फिर उसी प्रकार से 2015 का जब आप यहाँ पे सॉल्व करेंगे, इसको घटाकर निकालेंगे तो यहाँ पर देखेंगे 740 दिया गया है, 740, फिर माइनस आपको करना है 330, फिर इसे जब आप यहाँ पे इसको घटाएंगे तो जो आपका आंसर निकल कर आएगा 410 ये हो जाएगा आपका। फिर उसी प्रकार से 2016 का आपको निकाल लेना, 2016 का निकाल लेना, ये 15 है, ये जो दूसरे नंबर का हमने डेटा निकाला ये 2015 का है। अब 2016 का आपको निकाल लेना है। तो 2016 में भी सेम यही प्रोसेस करेंगे। 830 यहाँ पे दिया गया है, 830 आपका ए है और ए जो है परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों की संख्या है। तो 830 में से जो है 560 आपको क्या करना है, घटा देना है। और जब घटाएंगे हम तो हमारा कितना आएगा यहाँ पर आंसर 270 आ जाएगा। उसी प्रकार से 2017 का आपको निकाल लेना है। तो 2017 में जो यहाँ पर देखिए डेटा दिया गया है 930, 930, फिर माइनस आपका हो जाएगा 640 और फिर जब इसे घटाएंगे तो आपका आ जाएगा यहाँ पर 290। फिर उसी प्रकार से आपको 18 का निकाल लेना है। 18 का जब आप निकालोगे यहाँ पर तो देखिए यहाँ पर दिया गया 1140 और फिर 520, तो 1140 आपको लिखना है यहाँ पे माइनस 520। इसे जब घटाएंगे तो आपका यहाँ पर आंसर निकल कर आएगा 620। इसी प्रकार से आपको 19 का निकाल लेना है। देखिए मैं सारा कुछ डिटेल में सॉल्व कर रहा हूँ ताकि आपको सारा कुछ क्लियर हो जाए। तो 19 में देखिए यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं 19 का जो डेटा है शो नहीं हो रहा होगा, तो यहाँ पर दिया गया है 1420, 1420 माइनस आपका हो जाएगा 1140। जब इसे आप घटाओगे तो आपका जो यहाँ पर आंसर आएगा 280। तो अब आपको यहाँ पर ध्यान लगाना है क्योंकि ये अंतर हमारा निकल कर आया है। तो सबसे कम अंतर कहाँ पे है आपका 2014 में है 180 का, और दूसरे नंबर का यहाँ पर पूछा जा रहा है तो देखेंगे दूसरे नंबर का आपका आ जाएगा 2016 में 270। और यहाँ पर 2016 हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर, क्योंकि यहाँ पर पूछा गया है कि अंतर आपको बताना है यम क्षेत्र में, और वो भी दूसरे नंबर का, यानी सबसे कम जो अंतर है आपका 2014 में है 180, फिर उसके बाद से सत्रह, सो, सोलह में है, सॉरी 2016 में है, तो 2016 हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर, क्योंकि दूसरा सबसे न्यूनतम था ये, आपको याद रखना है। ए जो है आपका परीक्षा में बैठने वाले जो है अभ्यर्थी और क्यू जो है आपका योग्य पाए गए अभ्यर्थियों की संख्या है। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। थोड़ा समय मैंने ज़्यादा लिया लेकिन क्वेश्चन को क्लियर करने का प्रयास किया। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टू। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि वर्ष 2017 में क्षेत्र के से परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों की संख्या वर्ष 2019 में क्षेत्र यल के योग्य पाए गए अभ्यर्थियों की संख्या का लगभग कितना प्रतिशत है। तो हमें यहाँ पर परसेंटेज में निकालना है। तो देखिए यहाँ पर आप देखोगे कि के यहाँ पर दिया गया है और के जो क्षेत्र है और इसमें क्या दिया गया है कि के से परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों की संख्या। तो परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों की संख्या किससे इंडिकेट किया गया है, ए, ए से इंडिकेट किया गया है। देखिए यहाँ पर, और उसके बाद से यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि वर्ष 2019 में क्षेत्र यल के योग्य पाए गए अभ्यर्थियों की संख्या, तो यल आपका यहाँ पर है और क्यू जो है यहाँ पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों की संख्या है, किसमें दिया गया 2019 में, आपको यहाँ पर ध्यान देना है, ये डेटा है। और ये जो आपका है 2017 में है, तो आपको 2017 में आप देखोगे परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों की संख्या यहाँ पर आपको 540 है। तो अब इसके बीच में जो अंतर है उसका परसेंटेज यहाँ पर पूछा, परसेंटेज पूछा जा रहा है। तो हमें परसेंटेज निकालने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपको यहाँ पे सबसे पहले एक इक्वेशन बनाना होगा। तो इक्वेशन में सबसे पहले आपको लिखना है 540 बटे में 740, जो कि आपका है परीक्षा में बैठने वाले जो है अभ्यर्थियों की संख्या है। फिर गुणते 100, आपको पता है परसेंटेज निकालने के लिए गुणा कर देना होता है। तो जब इसे आप सॉल्व करोगे तो आपका यहाँ पर 72.97% जो है निकल कर आएगा। और यहाँ पर देखोगे कि विकल्प में ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं है, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना होगा कि जो सबसे करीब का ऑप्शन आपको आंसर के करीब लगे वही आपका सही आंसर हो जाएगा। यानी 72.97 दिया गया तो ये 73% के आसपास है, तो ये हमारा ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। सिंपल सा ये जो है क्वेश्चन था आपका, इसी से रिलेटेड जो डेटा डेटा इंटरप्रिटेशन है। तो कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि समग्र रूप से पूरे वर्ष की तुलना में क्षेत्र एन से परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों की औसत संख्या क्या है। तो औसत का फार्मूला आपको पता है, सभी संख्याओं का योग और जितनी संख्या उससे डिवाइड कर देंगे तो आपका औसत निकल जाएगा। तो पहले हम चलते हैं एन क्षेत्र पे। तो देखिए एन क्षेत्र आपका यहाँ पर है। पूछा क्या गया कि परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों की संख्या, तो परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों की संख्या जो है ए से इंडिकेट किया गया है। तो सभी का हमें करना है, क्या करना है, सभी का यहाँ पे 2014 से लेके 2019 के बीच में। तो इसको क्या करना है, पहले जोड़ देना है आपको। तो सबसे पहले क्या करना होगा, आपको सभी को लिखना होगा 620 प्लस फिर उसके बाद से फिर 620 दिया गया यहाँ पर, फिर प्लस आपका हो जाएगा, फिर उसके बाद से 640, फिर प्लस आपका हो जाएगा यहाँ पे 780, फिर प्लस आपको करना है, फिर उसके बाद से 990, फिर प्लस आपको करना है 1180। इस प्रकार से आपको इसे जोड़ लेना है। संख्याएं कितनी है, 6, तो 6 नीचे लिख लेना है। जब आप इसे जोड़ लेंगे तो टोटल आपका आएगा यहाँ पे 4830 बटे में आपका 6 हो जाएगा। जब इसे आप सॉल्व करोगे तो 805 आपका आंसर निकल कर आएगा। यानी औसत कितना है, 805। और यहाँ पर ऑप्शन डी में आप देखोगे कि ऑप्शन जो है दिया गया है 805, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर। क्या करना है, सभी संख्याओं को जोड़ लेना है। यन क्षेत्र में ए जो है परीक्षा में यहाँ पर जो है बैठने वाले अभ्यर्थियों की संख्या है, तो इनको जोड़ लेना है और जितनी संख्या नीचे लिख लेना है और उससे क्या करना है, डिवाइड कर देना। तो पहले ऊपर जोड़ेंगे तो 4830 आएगा, नीचे 6 लिखेंगे, जब इसे डिवाइड करेंगे तो 805 आएगा और ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी क्या है, राइट आंसर। आशा करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 4। देखिए इसमें पूछा गया कि वर्ष 2014 में जे क्षेत्र से परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों की संख्या का अनुपात वर्ष 2016 में एम क्षेत्र से योग्य पाए गए अभ्यर्थियों की संख्या की तुलना में कितना था, ये बताना है। तो आप देखेंगे यहाँ पर जे आपका क्षेत्र यहाँ पर दिया गया है और 2014 में पूछा जा रहा है, क्या पूछा जा रहा है, परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों की संख्या। तो ए से जो है परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों की संख्या को इंडिकेट किया जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि 320 दिया गया है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर 320 लिखना है, 320 यहाँ पे अनुपात का आपको साइन बनाना है। फिर क्या पूछा गया है कि अनुपात जो है वर्ष 2016 में एम क्षेत्र से योग्य पाए गए अभ्यर्थियों की संख्या, तो 2016 आप देखेंगे यहाँ पर है और क्यू से जो है योग्य पाए गए अभ्यर्थियों की संख्या को इंडिकेट किया गया है, तो कितना है, 560 है। तो आपको क्या करना है, 560 यहाँ पे लिख देना है। अब आप देखोगे कि ये आपका 4 से कट जाएगा तो यहाँ पे 4 आ जाएगा पूरी तरीके से। फिर यहाँ पे अनुपात का साइन बनाना है और ये आपका 7 से कट जाएगा, ठीक है। तो 4 अनुपाते 7 का जो है आपका यहाँ पे रेशियो या अनुपात निकल कर आ जाएगा। और आप देखोगे कि इन चारों विकल्पों में से आपको ऑप्शन ए जो है यहाँ पर दिया गया है 4 अनुपाते 7 का, तो ये क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। कुछ ज़्यादा नहीं करना, इसे कटा देना है और यहाँ पर इसको भी कटा देना है और ये 4 से आपका कट जाएगा और ये 7 से, तो यहाँ पे जो अनुपात निकल कर आएगा 4 अनुपाते 7 का, ये आपको याद रखना है। और आशा करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि वर्ष 2018 और 2019 के लिए एक साथ परीक्षा में योग्य पाए गए अभ्यर्थियों की कुल संख्या किस क्षेत्र में दूसरे सबसे अधिकतम था। यानी कि यहाँ पर फिर से दूसरा सबसे अधिकतम पूछा जा रहा है, पहला सबसे अधिकतम नहीं पूछा जा रहा है, दूसरा सबसे अधिकतम। तो आप देखोगे कि यहाँ पर आपको 2018 दिया गया है और यहाँ पर 2019, और क्या बताया गया वर्ष 2018 और 2019 के लिए एक साथ परीक्षा में योग्य पाए गए अभ्यर्थियों की कुल संख्या। तो योग्य पाए गए अभ्यर्थियों की संख्या को क्यू से इंडिकेट किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी में क्यू से इसको इंडिकेट किया गया है। तो 2018 में आप देखोगे यहाँ पर आपका दिया गया है 480, ठीक है। तो आपको क्या करना है, 480 और यहाँ पर 560 को जोड़ देना है। 480 प्लस 500 आपका यहाँ पर 60 क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। जब इसे आप जोड़ोगे तो आपका जो आंसर बनेगा यहाँ पे, यानी टोटल ऐड होने के बाद आएगा 1040। फिर उसी प्रकार से आप यहाँ पर आगे देखेंगे के क्षेत्र में यहाँ पर 520 और 640 है, तो उसी प्रकार से यहाँ पर 520 प्लस 640, फिर इसे आप जोड़ोगे तो आपका आंसर निकल कर आएगा 1160। फिर उसके बाद से सेम आगे आप जाएंगे, क्योंकि सभी का यहाँ पर पूछा जा रहा है, सभी में जो है दूसरे नंबर पे कौन आएगा, तो यहाँ पर यल क्षेत्र में 680 और 740 दिया गया है, तो 680 प्लस 740 और इसे जोड़ेंगे तो हमारा आएगा 1420। कितना आएगा, 1420। फिर उसके बाद से आगे जाएंगे एम क्षेत्र में तो 520 और 1140 दिया गया है, तो यहाँ पर क्या करेंगे कि 520 को हम लिख लेंगे प्लस 1400 आपका यहाँ पे सॉरी 1140 दिया गया है, और इसे जोड़ेंगे तो हमारा जो यहाँ पर निकल कर आएगा आंसर 1660। फिर लास्ट में जो है आपका यहाँ पर एन क्षेत्र में आप देखोगे 690 दिया गया है, 690 आप यहाँ पर लिखेंगे, 690 प्लस आपका हो जाएगा 940 यहाँ पर, और जब आप इसे जोड़ेंगे तो 1580 आपका यहाँ पर आ जाएगा। तो सबसे अधिक कहाँ पर है, यहाँ पर आप देखेंगे तो सबसे अधिक आपका है यम क्षेत्र में 520 और 1140, ये पहले नंबर पे आपका आ जाएगा। और दूसरा नंबर पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर यन क्षेत्र में आ जाएगा, वो है 1580। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, तो सही आंसर आपका यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा, यन आपका राइट आंसर है, क्योंकि क्वेश्चन में दूसरा सबसे अधिकतम कौन है, तो दूसरा सबसे अधिकतम आपका है यहाँ पर यन क्षेत्र, जिसमें 1580 दिया गया है। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि कक्षा का मुक्त वातावरण जहां अध्यापक एवं छात्र आपस में सहभागी होते हैं और एक दूसरे का ध्यान रखते हैं, ऐसे वातावरण में कौन सा शिक्षण सहायक होगा। इन चारों विकल्पों में से आपको सही आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर विमर्शी स्तर जो है वो सहायक होगा। देखिए मैं इसको अच्छे से आपको क्लियर कर देता हूँ। आपको पता होगा कि कक्षा का मुक्त वातावरण छात्रों में चिंतन, तर्क तथा कल्पना शक्ति को बढ़ावा देता है, जिससे बाद में छात्र इन उपागमों के माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान खुद से करते हैं और इसमें छात्र एवं अध्यापकों के मध्य समन्वय बढ़ता है, सामंजस्य बढ़ता है एवं एक दूसरे के प्रति सम्मान की भावना क्या होती है, ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर जो है आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा यहाँ पर विमर्शी स्तर। तो क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित प्रकार के अधिगम के लिए सही पदानुक्रम क्या होगा। तो यहाँ पर जो है आपको सही क्रम जो है बनाना है। अधिगम से संबंधित ये क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर अधिगम के बारे में दिया गया है और इनको सही क्रम जो है इसका बताना है। नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर आपको बताना है। क्या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या डी सही है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहले नंबर पे आपका क्या आएगा, यहाँ पर सांकेतिक अधिगम आएगा आपका, ये पहले नंबर पे आएगा। फिर दूसरे नंबर पे विभेदीकरण अधिगम आएगा और फिर उसके बाद से तीसरे नंबर पे आपका अवधारणा अधिगम आएगा, ये तीसरे नंबर पे आएगा। फिर चौथे नंबर पे आएगा नियम अधिगम आपका आ जाएगा और पांचवें नंबर पे आपका आ जाएगा यहाँ पे समस्या निदान अधिगम। तो पहले सांकेतिक अधिगम, दूसरा है विभेदीकरण अधिगम, तीसरा है अवधारणा अधिगम और चौथा है नियम अधिगम और डी है यहाँ पे यानी कि पांचवा है समस्या निदान अधिगम जो है सबसे अंतिम में आता है। क्योंकि बच्चों के पास जब अपना कुछ ज्ञान होगा, जब उन्होंने कुछ सीखा होगा, तभी उसके बाद से समस्याओं का वो निदान कर सकते हैं। देखिए इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इसको भी आप याद रखिएगा। देखिए गैगने महोदय ने जो है अपनी पुस्तक, इनके पुस्तक का नाम है द कंडीशन ऑफ लर्निंग में जो है कठिनाइयों के आधार पर अधिगम को जो है आठ स्तर में जो है बांटा है या आठ स्तर उनके बताए हैं। तो सबसे पहले उन्होंने बताया था सांकेतिक अधिगम के बारे में यहाँ पर, फिर दूसरा है उद्दीपक अनुक्रिया अधिगम जो कि इसमें दिया नहीं गया है, फिर उसके बाद से यहाँ पर है शाब्दिक साहचर्य अधिगम और चौथा है श्रृंखला अधिगम और पांचवा है विभेदन अधिगम और छः नंबर पे है संप्रत्यय अधिगम और सात नंबर पे है इसमें नियम अधिगम और आठवें नंबर पे समस्या समाधान अधिगम। तो यहाँ पर बाकी के बीच में जो अधिगम के प्रकार दिए गए वो नहीं मेंशन है, तो जो सही क्रम हमारा होगा जो मैंने बताया वो आपका राइट हो जाएगा। तो आशा करता हूँ कि आप सभी ने इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही आंसर बताया होगा। आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर एट। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि सामान्यीकरण योग्यता के लिए संभावना की खोज पर केंद्रित होने के साथ निम्नलिखित में से कौन सा शोध का प्रकार मुख्यतः सैद्धांतिक प्रगति के प्रयोग पर लक्षित होता है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है क्या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या डी सही है। इसका जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में जो लिखकर बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर, अनु अनुप्रयुक्त शोध जो है आपका क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन में पूछा गया कि सामान्यीकरण योग्यता के लिए संभावना की खोज पर केंद्रित होने के साथ इन चारों विकल्पों में से कौन सा शोध का प्रकार मुख्यतः सैद्धांतिक प्रगति के प्रयोग पर जो है लक्षित होता है, तो वो है अनुप्रयुक्त शोध। इसे आपको याद रखना है। देखिए इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं हम लोग। तो शिक्षा के क्षेत्र में इस प्रकार का अनुसंधान जो है वह प्रायः व्यवहारिक समस्याओं के वर्तमान कालिक समाधान से जुड़ा होता है और शोध अध्ययन विशिष्ट क्षेत्र आधारित एवं व्यवहारिक धरातल पर जो है ये पूरी तरीके से संपादित होता है। इसे आपको याद रखना है। क्या? अनुप्रयुक्त शोध। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि महाविद्यालय स्तर की शिक्षा में आत्मगत सुस्थिति निश्चित करने की दृष्टि से छात्रों को अभिप्रेरित एवं प्रोत्साहित करने में प्रभाविता लाने के लिए अध्यापक में इन चारों विकल्पों में से कौन सा बौद्धिक गुण संपोषित करने की आवश्यकता होती है। आपको इन चारों विकल्पों में से बताना है। क्या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या डी सही है। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा भावनात्मक बुद्धि संबंधी जो है यहाँ पर बौद्धिक गुण को जो है संपोषित करने की आवश्यकता होती है अध्यापक को, ये आपको याद कर लेना है। देखिए आप सभी को पता होगा कि महाविद्यालय स्तर पर आत्मगत सुस्थिति पूर्णता को प्राप्त नहीं कर पाती है तथा छात्र अभिप्रेरित तथा प्रोत्साहित नहीं हो पाते हैं और ऐसी स्थिति में भावनात्मक बुद्धि विशेष योगदान दे सकती है। और आपको जानकारी होगी या आपको पता होगा कि भावनात्मक बुद्धि एक ऐसी सामाजिक बुद्धि है जिसके द्वारा व्यक्ति दूसरों की भावनाओं को आत्मसत्ता कर उसकी समस्याओं को स्वयं की समस्या व चुनौती समझकर उसे दूर करने का पूरी तरीके से क्या करता है, प्रयास करता है। इसलिए यहाँ पर हमारा क्या है, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा, भावनात्मक बुद्धि संबंधी। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टेन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि नीचे दो कथन दिए गए हैं, दोनों कथन को हमें पढ़ना है और उपयुक्त कथनों का अवलोकन करना है और निम्नांकित विकल्पों में से सही उत्तर का हमें क्या करना है, चुनाव करना है। तो देखिए कथन पहले में दिया गया कि अनुदेशात्मक लक्ष्यों को पूरा करने के लिए सेवा में प्रयोग की गई तकनीकों का नेटवर्क अनुदेशात्मक तकनीक है। कथन दूसरे में बताया गया कि यदि व्यक्ति विकास शिक्षा का लक्ष्य है तो कंप्यूटर एडिट शिक्षण अध्यापक को प्रतिस्थापित कर सकता है। तो यानी कि यहाँ पर क्या है, कंप्यूटेड कंप्यूटर एडिट शिक्षण अध्यापक को क्या कर सकता है, प्रतिस्थापित कर सकता है। अब आपको इन चारों विकल्पों में से क्या करना है, सही आंसर बताना है। क्या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है। कमेंट बॉक्स में इसका सही आंसर आपको बताना है। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर कथन एक सत्य है किंतु कथन दूसरा क्या है, पूरी तरीके से यहाँ पर गलत है। कैसे है मैं इसे अभी आपको बता रहा हूँ। तो देखिए पहले कथन में बताया गया कि अनुदेशात्मक लक्ष्यों को पूरा करने के लिए सेवा में प्रयोग की गई तकनीकों का नेटवर्क अनुदेशात्मक तकनीक है, ये पूरी तरीके से सही है। लेकिन कथन दो में क्या बताया कि यदि व्यक्ति विकास शिक्षा का लक्ष्य है, यानी कि यदि व्यक्ति विकास शिक्षा का लक्ष्य है तो कंप्यूटर एडिट शिक्षण अध्यापक को प्रतिस्थापित कर सकता है। यानी कि इसमें क्या बताया गया कि जो कंप्यूटर एडिट शिक्षण है वो क्या अध्यापक को क्या प्रतिस्थापित कर सकती है, यानी कि अध्यापक को बदल सकती है, यानी अध्यापक की जगह ले सकती है, कभी भी नहीं ले सकती है कंप्यूटर, क्योंकि अध्यापक और कंप्यूटर में बहुत ज़्यादा अंतर है। क्योंकि कंप्यूटर आपके इमोशनल या भावनात्मक चीज़ों को नहीं समझ सकता, वो आपको सही तथ्य और जानकारी और ज्ञान बता सकता है, लेकिन वो भावनाओं को अच्छे तरीके से, व्यवहार को, बिहेवियर को नहीं समझ सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है कंप्यूटर एडिट शिक्षण अध्यापक को प्रतिस्थापित यानी बदल नहीं सकता, उसकी जगह नहीं ले सकता, ये आपका पूरा गलत है। ठीक है, जबकि यहाँ पे बताया गया कि प्रतिस्थापित कर सकता है। आशा करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर इलेवन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि त्रिभुजन उपागम का प्रयोग करने वाली शोध परियोजना में निम्नलिखित में से कौन अभिभावकीय भागीदारी, अभिवृत्ति तथा समस्याओं के अध्ययन पर जांच का भाग बन सकता है, उसके बारे में आपको बताना है। उसके बारे में यहाँ पर दिया गया है कुछ ऑप्शन और नीचे दिए गए विकल्पों के अनुसार सही उत्तर का आपको चुनाव करना है। क्या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या डी सही है, कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर इलेवन का, वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर ए, बी और ई, यहाँ पर ए, बी और ई क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो सबसे पहले आपका यहाँ पर क्वेश्चन में यही बोला गया था कि त्रिभुजन उपागम का प्रयोग करने वाली शोध परियोजना में अभिभावकीय भागीदारी, अभिवृत्ति तथा समस्याओं के अध्ययन पर जांच का भाग जो है किसे बनाया जा सकता है? साक्षात्कार को। फिर उसके बाद से क्या? प्रेक्षण को। और उसके बाद क्या है तीसरे नंबर पे केंद्रित समूह चर्चा के अनुसार। तो यहाँ पर जो है आपका ऑप्शन डी क्या है? Right answer. आशा करता हूँ कि आप सभी ने भी जो है क्वेश्चन नंबर 11 का ऑप्शन नंबर डी सही आंसर बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 12। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी शोध विधि में स्वतंत्र चरों को आश्रित चरों पर उसके प्रभाव को देखने एवं मापने के लिए व्यवहार में लाया जाता है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है क्या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या ऑप्शन डी सही है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर प्रायोगिक विधि क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए प्रायोगिक विधि में जो है स्वतंत्र चरों को आश्रित चरों पर उसके प्रभाव को देखने एवं मापने के लिए व्यवहार में लाया जाता है। यहाँ पर जो है प्रमुख चरों पर नियंत्रित तरीके से प्रभावों का अध्ययन किया जाता है, जहाँ यह जो है नियंत्रण अत्यंत जो है कठोर होता है तथा स्वतंत्र चर के यथेष्ट प्रयोग की पूर्ण स्वतंत्रता शोधकर्ता को होती है। इसलिए यहाँ पर ऑप्शन बी क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा प्रायोगिक विधि। तो ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है और आप सभी ने जो है इस क्वेश्चन का answer option B comment box में बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 13। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसमें शोध नैतिकता के उल्लंघन के पर्याप्त अवसर हैं। उसके संबंध में यहाँ पे कुछ तथ्य दिए गए हैं और नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर का चुनाव करना है हमें। इन चारों में से सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। केवल बी, डी और ई क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। बी और ई और उसके बाद से यहाँ पर डी है, बी, डी और ई। आंकड़ों की व्याख्या, शोध परिणामों की जानकारी देना और ई है दूसरों, दूसरे यहाँ पर दिया गया ई में दूसरों द्वारा बनाए गए शोध साधनों का प्रयोग करना, जो कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया था कि इन सभी तथ्यों के अनुसार किसमें शोध नैतिकता के उल्लंघन के पर्याप्त अवसर होते हैं। तो आंकड़ों की व्याख्या में जो है नैतिकता के उल्लंघन का पर्याप्त अवसर होता है। इसके साथ साथ शोध परिणामों की जानकारी देने में और यहाँ पर ई है दूसरों द्वारा बनाए गए शोध साधनों का प्रयोग करना। तो ये तीन ऐसे यहाँ पर तथ्य दिए गए हैं जो शोध नैतिकता के उल्लंघन के पर्याप्त अवसर हैं। यहाँ पर इसे आपको याद रखना है और यहाँ पर ऑप्शन सी क्या हो जाएगा राइट आंसर। तो आशा करता हूँ कि आप सभी ने जो है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी राइट आंसर बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 14। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि नीचे दो कथन दिए गए हैं, दोनों कथन को हमें पढ़ना है और उपयुक्त कथन का अवलोकन करके नीचे दिए गए विकल्पों के अनुसार सही आंसर बताना है। तो सबसे पहले कथन एक को पढ़ते हैं कि शोध प्रकल्पना अनुमानिक कथन है जो अध्ययन की समस्या के निदान की दिशा में चरों के बीच संबंधों को अभिधरित यानी या अभिधारित करता है। और कथन दूसरे में दिया गया कि गैर संभाव्यता प्रतिदर्श प्रतिचयन प्रक्रिया जनसंख्या प्राचाल के लिए सर्वोत्तम आकलन है। अब आपको बताना है यहाँ पर कि उपयुक्त कथन का आपको अवलोकन करना है, समझना है कि इन चारों विकल्पों में से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। क्या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या डी सही है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर कथन सत्य है किंतु कथन दो गलत है, यानी कथन यहाँ पे पहला सही है जो टाइप नहीं है, और यहाँ पर कथन दूसरा क्या है, गलत है, इसे आपको याद रखना है। तो देखिए यहाँ पर कथन पहले में यही बताया गया कि शोध प्रकल्पना अनुमानिक कथन है, सही बात है। जो शोध प्रकल्पना होती है, जो हाइपोथीसिस हम करते हैं, परिकल्पना, वो क्या होती है, अनुमानिक होती है, ऐसा नहीं कि वो पूरी तरीके से सत्य हो जाएगी। जो अध्ययन की समस्या के निदान की दिशा में चरों के बीच संबंधों को अभिधारित करता है, तो ये पूरी तरीके से सही है, मैंने आपको बताया। फिर कथन दूसरा आपका कैसे गलत है, ये इसमें बताया कि गैर संभाव्यता प्रतिदर्श प्रतिचयन प्रक्रिया जनसंख्या प्राचाल के लिए सर्वोत्तम आकलन है, जबकि ये नहीं होता है। तो यहाँ पर एक ही कथन सही है, इसलिए हमारा ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर। और आप सभी ने ही जो है इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन सी बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 15। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि कक्षा में शिक्षण व्यवहार के नीचे दिए गए गुणों के अनुसार किसको रचनात्मक मूल्यांकन के भाग के रूप में वर्गीकृत किया जाएगा। उसके संबंध में यहाँ पे कुछ तथ्य दिए गए हैं और नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर का आपको चुनाव करना है और कमेंट बॉक्स में अपना सही आंसर बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 15 का, वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर ए सी डी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर, ए और सी और डी। क्वेश्चन में यही पूछा गया कि कक्षा में शिक्षण व्यवहार के नीचे दिए गए गुणों के अनुसार, यानी कि कक्षा में शिक्षण व्यवहार के संबंध में नीचे जो गुण दिए गए, यानी ये सभी जो गुण दिए गए हैं उसके अनुसार किसको रचनात्मक मूल्यांकन के भाग के रूप में वर्गीकृत किया जाएगा। तो पहला है छात्रों से स्पष्टीकरण प्राप्त करने के लिए अध्यापक प्रश्न पूछेगा। फिर उसके बाद से है प्रस्तुतिकरण के समय अध्यापक छात्रों को अनुबोध करवाता है तथा जांच करता है। और डी है यहाँ पे अध्यापक सेकंड्स के लिए रुकता है, फिर छात्रों को देखकर प्रश्न पूछता है। तो ये जो है आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। कक्षा में शिक्षण व्यवहार के नीचे दिए गए गुणों के अनुसार रचनात्मक मूल्यांकन के भाग के रूप में ये तीनों विकल्प जो है वर्गीकृत किए जाएंगे, इसलिए हमारा ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 16। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि श्रोताओं द्वारा अवश्रवण इसकी ओर ले जाता है, यानी किसकी ओर ले जाता है। यहाँ पे टाइप में मिस्टेक है, किसकी की ओर ले जाता है। पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया गया है वक्ता को महत्व देना, दूसरा है अटपटी परिकल्पना, सी है अयथार्थ अनुमति और यहाँ पे डी है वक्ता का निरादर। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। वैसे इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, अयथार्थ अनुमिति। अब देखिए ये क्या होता है, वह जो अयथार्थ अनुमिति वह स्थिति होती है जिस समय जो श्रोता होता है, जो सुनने वाला होता है, वो अपने ही विचार में मग्न रहता है और जो वक्ता होता है, जो भी कुछ बोलता है उसके विचारों को अच्छे तरीके से सुन नहीं पाता क्योंकि वो अपने विचारों में ही मग्न होता है। तो उसी स्थिति को अयथार्थ अनुमिति यहाँ पर बताया गया। इसके अंतर्गत श्रोताओं द्वारा अवश्रवण जो है, ये अवश्रवण की ओर क्या करता है, लेकर जाता है, यानी सुनेगा नहीं। वो क्या करेगा, श्रोता सुनेगा नहीं, ये आपको याद रखना है क्योंकि वो अपने विचारों में पूरी तरीके से मग्न है, इसलिए जो भी वक्ता यहाँ पर कुछ भी बोलेगा स्टेज से तो वो उसे सुनेगा नहीं, इग्नोर करेगा, उसे सुना ही नहीं देगा क्योंकि वो अपने में ही मस्त है। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, इसे आपको याद रखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 17। देखिए ये सूची वन और सूची दो को जो है मिलान करना है, यानी मैचिंग वाला क्वेश्चन है। तो सूची वन में लेखक का नाम दिया गया है, सूची दो में संचार की अवधारणा दिया गया है। तो इसे आपको क्या करना है, मैच करना है और नीचे दिए गए विकल्पों के अनुसार सही आंसर आपको बताना है। तो आइए इसको मैच कर लेते हैं। तो देखिए अरस्तु का जो मैच करेगा यहाँ पर तीसरे के साथ वक्ता केंद्रित संचार की अवधारणा है इनकी, और उसके बाद बी जो है आपका सेनन और वीवर, ये मैच करेगा आपका यहाँ पर चौथे के साथ, ऊपर से नीचे रेखीय संचार की अवधारणा है इनकी। और सी जो है विल्बर सैम, तो इनका जो मैच करेगा वो है आपका वृत्तीय संचार के साथ। और डेविड बल जो है यहाँ पर ये मैच करेगा पहले के साथ, यहाँ पे बार्लो है, ये याद रखिएगा डेविड बर्लो, ये टाइप में मिस्टेक है, डेविड बर्लो जो मैच करेगा यहाँ पर एस एम सी आर प्रेषक संदेश चैनल प्राप्तकर्ता प्रारूप संचार की अवधारणा से जो है ये संबंधित है यहाँ पर डेविड बर्लो का। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, मैच कर लेना है और नीचे आप देखोगे कि चार विकल्प दिए गए हैं, तो जैसे भी आपने मैच किया उसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, सही आंसर का आपको चुनाव करना है। तो जैसे हमने मैच किया उसके अकॉर्डिंग हमारा क्या हो जाएगा, option number C right answer हो जाएगा। और आप सभी ने भी जो है इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही आंसर बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 18। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि शैक्षणिक प्रसारण चैनलों को चुनने वाले निम्नलिखित देशों के कालानुक्रम को चिन्हित कीजिए। तो देखिए यहाँ पे शैक्षणिक प्रसारण चैनल के बारे में दिया गया अलग अलग देशों के बारे में। तो आपको क्रम के अनुसार क्या लगाना है कि सबसे पहले शैक्षणिक प्रसारण चैनल की शुरुआत कहाँ पर हुई, फिर उसके बाद से, तो ये क्रम आपको क्रम वाइज लगाना है। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि नीचे दिए गए विकल्पों के अनुसार ही आपको सही आंसर बताना है और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का वो है आपका ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर बी आपका पहले नंबर पे आ जाएगा यूनाइटेड स्टेट। तो यहाँ पर देखिए उन्नीस सौ बावन में जो है नेशनल एजुकेशन टेलीविज़न का जो है चैनल यहाँ पे स्टार्ट किया गया था शैक्षणिक प्रसारण से संबंधित, आपको याद रखना है कहाँ से, यूनाइटेड स्टेट। यहाँ पे आपको मैं डैश देके उन्नीस सौ बावन में जो है नेशनल एजुकेशनल टेलीविज़न नाम का शैक्षणिक प्रसारण चैनल स्टार्ट किया गया था। ये पहले नंबर पे है। दूसरा नंबर आपका क्या है, दूसरा नंबर है आपका ग्रेट ब्रिटेन का। तो देखिए ग्रेट ब्रिटेन में, ग्रेट ब्रिटेन यहाँ पर अब मैं लिख देता हूँ, ग्रेट ब्रिटेन में जो है अब बीबीसी स्कूल नाम का जो है एक शैक्षणिक प्रसारण चैनल स्टार्ट किया गया था। बीबीसी आपको याद रखना है, बीबीसी स्कूल, यहाँ पे ऐसे मैं इंडिकेट कर देता हूँ उन्नीस सौ सत्तावन में, ठीक है। फिर उसके बाद से तीसरे नंबर पे देखिए यहाँ पर है आपका कनाडा। कनाडा में देखिए यहाँ पर उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ सॉरी उन्नीस सौ बहत्तर में जो है यहाँ पर द लर्निंग चैनल नाम से एक शैक्षणिक प्रसारण चैनल की शुरुआत हुई थी। और यहाँ पे चौथे नंबर पे आपका आ जाएगा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया आपका क्या आ जाएगा चौथे नंबर पे। तो यहाँ पर उन्नीस सौ छियानवे में जो है होरिजोन लर्निंग चैनल के नाम से एक शैक्षणिक प्रसारण चैनल की शुरुआत हुई थी। और पांचवें नंबर पे आपका भारत आ जाएगा। भारत में आप सभी को पता है कि भारत में ज्ञानवाणी नाम का चैनल जो है उसकी शुरुआत आपका 2000 से लेके 2001 के बीच में जो इसकी शुरुआत हुई थी। और ये इस पे शैक्षणिक प्रसारण चैनल है, शिक्षा से संबंधित या पठन पाठन से संबंधित जो है इस पे जो है प्रसारण होता है। तो आशा करता हूँ कि जो मैंने क्रम बताया उसको याद कर लीजिएगा, क्योंकि परीक्षा में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 19। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि नीचे दो कथन दिए गए हैं, दोनों कथन को हमें क्या करना है, पढ़ना है। उपयुक्त कथनों का अवलोकन करके नीचे दिए गए विकल्पों के अनुसार सही आंसर बताना है। पहला कथन है कि अवाचिक संकेत का मुक्त एवं असीमित प्रयोग कक्षा में शिक्षण के संप्रेषणात्मक पहलुओं को बढ़ाता है। कथन दूसरे में बताया गया कि अध्यापक का आकर्षक व्यक्तित्व कक्षा के वातावरण को जीवंत बना देता है। अब आपको इन चारों विकल्पों में से सही आंसर बताना है इसको समझने के बाद। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर? कथन पहला असत्य है किंतु कथन दूसरा क्या है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये देखिए आपका असत्य है और यहाँ पे कथन दूसरा सत्य हो जाएगा। तो कथन पहले में दिया गया कि अवाचिक संकेत का मुक्त एवं असीमित प्रयोग कक्षा में शिक्षण के संप्रेषणात्मक पहलुओं को बढ़ाता है, जबकि ऐसा नहीं होता है। अवाचिक संकेत जो है मुक्त एवं असीमित प्रयोग जो है कक्षा में शिक्षण के संप्रेषणात्मक पहलुओं को बढ़ाता नहीं, घटाता है, ये आपको याद रखना है। जबकि कथन दूसरे में बताया गया कि अध्यापक का आकर्षक व्यक्तित्व कक्षा के वातावरण को जीवांत बना देता है। आप सभी को पता है कि अगर अध्यापक आकर्षक है, उसके बोलने की शैली बहुत अच्छी है, वो जो कुछ भी तथ्य बताता है वो स्पष्ट बताता है, जो विद्यार्थियों तक अच्छे से पहुंचता है, उसका हाव भाव, व्यवहार, पर्सनालिटी सब अच्छी है, तो वो क्या करता है, वो आकर्षित करता है अपने तरफ विद्यार्थियों को और वो वातावरण को, यानी कि क्लास का जो वातावरण है उसको क्या करता है, जीवांत बनाता है। ऐसा नहीं कि मरा मरा रहता है कि क्लास में लेक्चर हुआ और सामने विद्यार्थी जो सो रहे हैं, कुछ सुन नहीं रहे हैं, तो वो वातावरण को क्या करता है, जीवांत बनाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आशा करता हूँ क्वेश्चन क्लियर हो गया। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। तो नीचे दो कथन दिए गए हैं, दो कथन को हमें पढ़ना है और उसका अवलोकन करना है या उसे समझना है और फिर उसके बाद से नीचे दिए गए विकल्पों के अनुसार सही आंसर बताना है। तो जैसे हमने ऊपर अभी क्वेश्चन नंबर 19 को सॉल्व किया, कथन से संबंधित था, उसी प्रकार का ये प्रश्न है। कथन पहले में दिया गया कि देखिए क्वेश्चन नंबर 20 जो मैं आपको करा रहा था वो क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 19 ही रीटाइप हो गया था, तो उसको हमने छोड़ दिया और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 20 को देखते हैं, क्योंकि वो क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर 20 में करा रहा था तो ऊपर जो मैंने क्वेश्चन नंबर 19 कराया था उसी क्वेश्चन को दोबारा से रिटाइप हो गया था, तो उस क्वेश्चन को हमने तो सॉल्व कर लिया था। तो क्वेश्चन नंबर 20 को देखते हैं और ये वीडियो का हमारा क्या होगा, लास्ट क्वेश्चन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि कक्षा में प्रभावी संप्रेषण के यह परिणाम दिए गए हैं, कुछ परिणाम दिए गए हैं और नीचे दिए गए विकल्पों के अनुसार आपको क्या करना है, सही आंसर बताना है इन चारों विकल्पों में से। तो देखिए यहाँ पर पहले दिया गया छात्रों में अध्यापक की बढ़ी हुई अपेक्षाएं, बी है अधिगम संतुष्टि अनुसरण के रूप में, सी है अध्यापक के लिए बढ़े हुए प्रोन्नति के अवसर, डी है लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए छात्रों को सक्षम बनाना और ई है सकारात्मक अधिगम प्रतिफल। तो यहाँ पर कक्षा में प्रभावी संप्रेषण के संबंध में कुछ परिणाम दिए गए हैं और कौन-कौन से परिणाम हमारे सही है उसको इन चारों विकल्पों में से बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर केवल बी डी ई आपका क्या हो जाएगा, बी डी ई सही हो जाएगा, अधिगम संतुष्टि अनुसरण के रूप में। और फिर उसके बाद से डी है लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए छात्रों को सक्षम बनाना और सकारात्मक अधिगम प्रतिफल। ये सभी जो है कक्षा में प्रभावी संप्रेषण के परिणाम हैं, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। और आशा करता हूँ कि आप सभी ने ही जो है इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन डी जो है कमेंट बॉक्स में बताया होगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये हमारा वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि इस वीडियो में हम 9 अक्टूबर यानी 2020 में जो है 9 अक्टूबर को शिफ्ट वन में जो पेपर हुआ था, पेपर वन का आपका, उसके 20 क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं और बाकी के बचे जो 30 क्वेश्चन है वो पार्ट टू में आपको मिल जाएंगे। इस प्रकार से आपका 9 अक्टूबर 2020 को जो शिफ्ट वन में पेपर हुआ था वो कम्प्लीटली सॉल्व हो जाएगा। इन सभी क्वेश्चन को आपने प्रैक्टिस सेट की तरह अटेम्प्ट कर लिया तो दोनों तरीके से आपको ये पूरे तरीके से हेल्प करेगा, प्रैक्टिस सेट की तरह भी और इसके साथ साथ क्वेश्चन के डिटेल्स के साथ भी मैंने इसको सॉल्व कराने का प्रयास किया। किसी क्वेश्चन को लेकर अगर आपको डाउट होता है, कुछ समझ में नहीं आता है, एग्जाम रिलेटेड क्वेरी है या अध्ययन संबंधी कोई भी समस्याएं आपको आ रही है, कुछ समझ में नहीं आ रहा तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बहुत सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में जो है कमेंट करते हैं। मैं बहुत लोगों के जो विद्यार्थी हैं उनका आंसर नहीं कर पाता हूं, लेकिन मैक्सिमम मैं कोशिश करता हूं कि सभी के कमेंट को पढ़ूं और उसका आंसर करूं या उसे कोई समस्या है तो उसका सॉल्यूशन बताऊं। तो आशा करता हूं कि वीडियो का सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। वीडियो कहीं से भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और उसके बगल में जो शेयर का बटन होता है तो शेयर भी इसे कर दीजिएगा ताकि दूसरे दोस्तों को भी इससे लाभ मिल सके। और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है इस प्रकार से घंटी का, उसे जब तक आप प्रेस नहीं करेंगे तब तक इस चैनल पे अपलोड होने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको क्या होगा, नहीं प्राप्त होगा। जब वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त नहीं होगा तो वीडियो आपसे मिस हो जाएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक और क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।